नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और आपके साथ मैं हूं शर्मिला चौहान। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से राज्यसभा को संबोधित किया और इस दौरान आज सदन में चार सांसदों को विदाई भी दी गई। इसी दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुलाम नबी आज़ाद के बारे में कहते कहते कुछ ज़्यादा ही भावुक हो गए। वो गुलाम नबी आज़ाद के बारे में कहते हैं कि वो मेरे परम मित्र हैं। एक घटना का जिक्र करते हुए मोदी ने बताया कि गुजरात के यात्रियों पर जब आतंकवादियों ने हमला किया तो सबसे पहले गुलाम नबी आज़ाद जी का उनके पास फ़ोन आया। वो फ़ोन सिर्फ सूचना देने का नहीं था, फ़ोन पर गुलाम नबी आज़ाद के आंसू रुक नहीं रहे थे। आगे मोदी ने कहा कि सत्ता जीवन में आते रहती है, उसे कैसे पचाना है वो गुलाम नबी आज़ाद से सीखने को मिलता है। PM MODI ने बताया कि एक मित्र के रूप में मैं आज़ाद जी का बेहद आदर करता हूं। इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि गुलाम नबी आज़ाद दल के साथ देश की भी सोचते हैं, उनकी जगह भरना किसी के लिए भी मुश्किल होगा। जब मैं चुनावी राजनीति में नहीं आया था तब गुलाम नबी आज़ाद और मैं लॉबी में बात करते रहते थे। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि जब हमें बात करते हुए पत्रकारों ने देखा तो गुलाम नबी आज़ाद ने पत्रकारों को जवाब दिया कि भले आप नेताओं को टीवी पर लड़ते देखते हो, लेकिन यहाँ परिवार जैसा माहौल रहता है। उन्होंने कहा कि जो सदस्य आज विदाई ले रहे हैं उसके लिए हमेशा उनके द्वार खुले हैं। हम आपको बता दें कि मंगलवार को राज्यसभा में कुल चार सांसदों को विदाई दी जा रही है, जिसमें गुलाम नबी आज़ाद के अलावा मीर मोहम्मद, शमशेर सिंह और नाजिर अहमद आज राज्यसभा से विदा ले रहे हैं। तो इस खबर में फिलहाल इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए dtvbharat.